Welcome friends, subscribe to GS Technical Study YouTube channel and press bell icon. आज हम बात करेंगे किरचॉफ लॉ के बारे में, यानी किरचॉफ का नियम क्या होता है। दोस्तों किरचॉफ लॉ एक वैज्ञानिक ने दिया था जिसका नाम था किरचॉफ, यानी उसके खुद के नाम पर ही इन नियमों का नाम दिया गया है। तो किरचॉफ का नियम दो नियम होता है, यानी किरचॉफ ने दो नियम दिए थे। पहला नियम क्या है? Kirchhoff's Current Law यानी KCL। दूसरा है Kirchhoff's Voltage Law यानी कि KVL। यानी Kirchhoff Current Law को हम KCL भी कहते हैं शॉर्ट में, Kirchhoff's Voltage Law को हम KVL कहते हैं शॉर्ट में। यानी किरचॉफ का पहला नियम, पहला नियम होता है KCL और किरचॉफ का दूसरा नियम होता है KVL। यानी KCL को हम पहला नियम भी कहते हैं और KVL को हम किरचॉफ का दूसरा नियम कहते हैं। तो आज की इस video में देखेंगे हम KCL के बारे में, KVL हम अगली video में देखेंगे। तो देखते हैं KCL क्या होता है। <clears throat> KCL की थ्योरी क्या होती है? किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट या नेटवर्क में किसी जंक्शन या पॉइंट या नोड पर धाराओं का एल्जेब्रिक सम जीरो होता है। मतलब समझ में आया? यानी किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट या नेटवर्क में कोई भी, जैसे कोई भी सर्किट या नेटवर्क होता है उसमें जंक्शन होता है, जंक्शन यानी पॉइंट या नोड, कोई भी जंक्शन होता है जहाँ पर दो या दो से अधिक धारा आकर मिलती है, उसको क्या कहते हैं हम? नोड। उन पर धाराओं का एल्जेब्रिक सम जीरो होता है, अर्थात, अर्थात क्या हो जाएगा हमारा? धाराओं का समीशन जीरो। ठीक है, धाराओं का समीशन क्या हो जाएगा नोड पर? जीरो, यानी कि किसी पॉइंट पर धाराओं का समीशन जीरो होता है। इस डायग्राम का देखते हैं। देखिए इस डायग्राम में I one, I two, I three, R four, R five, पांच धाराएं दी गई है। ये हमारा क्या हो जाएगा? जंक्शन पॉइंट या नोड। इसको हम जंक्शन पॉइंट या नोड किसी भी नाम से बोल सकते हैं। ठीक है, अब इसमें थोड़ी क्या है, देखो जंक्शन की ओर आने वाली धाराएं I one, I to और I three, यानी तीन धाराएं जंक्शन की ओर आने वाली हैं और आई फोर, आई फाइव दो धाराएं जंक्शन से बाहर जाने वाली हैं। ठीक है, यदि हम इसको न्यूमेरिकल लिखें तो कैसे लिखेंगे? I one plus I two plus I three minus I four minus I five is equal to zero. इस तरीके से हम लिखेंगे। यदि हम आने वाली धाराओं को प्लस माने और जाने वाले धाराओं को माइनस माने तो इन सभी का योग क्या होता है, जीरो, यानी सभी धाराओं का इस पॉइंट पर समीशन जीरो के बराबर होता है। यदि हम इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं, देखो I one plus I two plus I three is equal, यानी ये तीनों आने वाले धाराएं किसके बराबर होंगी, जाने वाले धाराओं के। तो हम क्या लिख सकते हैं, I four plus I five. देखो आने वाले धारा तीन धारा है हमारी, I one plus I two plus I three, ये हमने एक साइड लिख दिए, बराबर I four plus I five, यानी आने वाली आने वाली धारा बराबर होंगी आई जाने वाली धाराओं के। तो हम यहाँ इस तरह भी लिख सकते हैं कि आने वाली धाराओं का योग बराबर होता है किसके, जाने वाली धाराओं के योग के बराबर। ठीक है, यानी आने वाली धाराओं का योग बराबर जाने वाली धाराओं का योग के बराबर होती है। यानी इस तरह से हम सिंपल भाषा में भी इस तरह इसको लिख सकते हैं। चलिए किसी सर्किट की मदद से समझते हैं इसको। कोई हम सर्किट बना लेते हैं। ठीक है, ये हमारा एक सर्किट है, ये हमने आर वन मान लिया, ये हमने are to मान लिया। तो यहाँ से हमारी टोटल करंट जाएगी आई, ठीक है, और यहाँ से गई आई, तो ये जो ये क्या हो गया हमारा जंक्शन, ये हमारा जंक्शन या नोड कहलाएगा। तो यहाँ पर क्या आ रही है, I current आ रही इधर से, तो यहाँ से इधर जाएगी I one, इधर जाएगी हमारी आई टू। ठीक है, यहाँ से आई धारा चली, ये दो भागों में विभाजित हो जाएगी, I one और आई टू। तो I one plus I two किसके बराबर होगी, आई के। ठीक है, क्योंकि ये जो आई धारा जा रही है ये दो भागों में विभाजित हो जाएगी, यानी हम यहाँ यहाँ लिख सकते हैं हम I is equal to I one plus I two, हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। यानी कि सिंपल सा है, आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा। ठीक है, अब इसमें क्या होता है, चलो एक सर्किट की मदद से समझते हैं हम क्या होता है। देखो ये हमारा कोई डायग्राम है, ठीक है। ये I one, ये आई टू, ये I three, I one, I two, ये I three और ये हमारा हो गया आई फोर, ठीक है। तो क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं, यहाँ दे दिया I one बराबर four ampere, I two is equal to two ampere, I three is equal to one ampere. यहाँ पूछा गया है आई फोर का मान क्या होगा। ये हमारा सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो समझते हैं, ठीक है। I one कितना है, चार एम्पियर, आई टू कितना है, दो एम्पियर, I three कितना है, एक एम्पियर। तो यहाँ पूछा गया है आई फोर कितना होगा। तो वैसे तो हम देखते ही बता देंगे कितना होगा। क्या है हमारा, देखो आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा, तो आने वाली धारा कितनी हो गई, चार तो छः और एक सात, सात एम्पियर आने वाली हो गई। तो जाने वाली कितनी होगी, सात ही होगी, क्योंकि आने वाली धारा का योग बराबर जाने वाली धारा का योग बराबर, ठीक है। तो हम देखो यहाँ लगाते हैं I one plus I two plus I three बराबर आई फोर, ठीक है। आने वाली धारा है तीन और जाने वाली है एक ही, ठीक है। तो आने वाली धारा का योग कितना हो जाएगा, I one चार एम्पियर, आई टू दो ampere, I three one ampere, equal to क्या पूछा है, आई फोर। तो आई फोर के बराबर जाएगा कितना हो जाएगा, चार दो छः और एक सात, तो सात बराबर क्या हो गया हमारा आई फोर। तो आई फोर का मान कितना आ गया, सात एम्पियर, ठीक है, सिंपल, ठीक है। दोस्तों इस video में इतना ही, KVL हम अगली video में समझेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल पर नए हैं तो GS Technical Study YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।